लोग अक्सर जूटी तारी सुनकर बरबाद हो जाना पसंद करते हैं क्योंकि अपनी असलिय सुनने का जिगर हर किसी के पास नहीं होता जिन्दगी में अगर आगे बढ़ना है तो कभी निर्भर मत रहना गैरों पर क्योंकि मनजिल उन्हीं को मिलती है जो खड़े होते हैं अपने पैरों पर कभी उनकी बातों पर ध्यान मत देना जो पीट पीछे बाते करते हैं क्योंकि इसका मतलब यह है कि आप अभी भी उनसे दो कदम आगे हो किसी ने क्या खूब कहा है खुद पर भरोसा करने का हुनर सीख लो क्योंकि सहारे कितने भी अच्छे हो एक ना एक दिन वो साथ छोड़ ही देते हैं चाहे परिस्थिती कैसी भी हो हमेशा इतने खुश रहो कि गम भी सोचे ये में कहां आ गया दोस्तों ये बात हमेशा याद रखना ये मन्जिलें बड़ी जिद्धी होती हैं हासिल कहां नसीब से होती हैं मगर वहां तूफान भी हार जाते हैं जहां कश्टियां जिद्ध पे होती हैं यूं असर डाला है मतलब परस्ती ने दुनिया पर के हाल भी पूछो तो लोग समझते हैं जरूर कोई काम होगा जरूरी नहीं है कि कुछ तोड़ने के लिए पत्थर ही मारा जाए लहसा बदल कर बोलने से भी बहुत कुछ तूड़ जाता है जूटा अपना पन तो हर कोई जताता है वो अपना ही क्या जो पलपल सताता है यकीन ना करना हर किसी का क्योंकी करीब कितना है कोई ये तो वक्त बताता है दोस्तों उस मनुष्ची की तागत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जिसके पास सब्बर की तागत है और अगर आज तुम अकेले हो तो ये बाद याद कर लेना कि संघर्ष में आदमी अकेला ही होता है और सफलता में पुरी दुनिया उसके साथ होती है जिस जिस पर ये जगहसा है हमेशा उसी ने इतिहास रचा है पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है ठले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है थोड़ा धीरज रख थोड़ा जोर लगाता रहे किसमत के जंग लेगी दरवाजे को खुलने में थोड़ा वक्त लगता है कुछ देर रुखने के बाद फिर से चल पढ़ना है दोस्त क्योंकि हर ठोकर खाने के बाद समहलने में वक्त लगता है विखरेगी फिर वही चमक तेरे वजूद से तू महसूस करना क्योंकि तूटे हुए मन को भी सवरने में थोड़ा वक्त लगता है जो तूने कहा कर दिखाएगा रखना यकीन गरजे बादल तो बरसने में भी वक्त लगता है दोस्तो जिन्दगी बहुत हसीन है ये कभी हसाती है कभी रुलाती है लेकिन जो जिन्दगी की भीड़बार में भी खुश रहता है जिन्दगी उसी के आगे सिर जोकाती है जिन्दगी में मनुष्य की आँखे बंद करने से मुसीबत नहीं टला करती बलकि उसी मुसीबत का सामना करने से मनुष्य की आँखे खुल जाती है दोस्तों वीडियो के अंत में केवल इतना ही कहना चाहूंगा कि जब हम अपनी जिन्दगी में किसी एक चीज़ को पुरी शिद्ध से चाहते हैं तो हमारा हर काम उसी एक चीज़ को पाने के मकसद से होने लगता है इसलिए अगर जीवन में सफल होना चाहते हो तो सफलता को अपना एक मातर मकसद बना लो हर समय दिमाग में सफलता के ही विचार आने चाहिए ये बात बिल्कु सच है कि सफलता कभी भी आपको एक जटके में नहीं मिलती अचानक ही आप अपने सफनों को पूरा नहीं कर सकते अचानक ही आप अपने relationship को नहीं सुदार सकते अचानक ही आप अपनी fitness को नहीं बढ़ा सकते लेकिन आपके पास एक plan होना चाहिए आपको क्या चाहिए आप कहां जाना चाहते हैं और आप वहां तक कैसे पहुँचेंगे आपको कितना समय लगेगा और इसके लिए आपको कितनी मेनद करनी पड़ेगी यह सब आपको पता होना चाहिए दोस्तों बेना सोचे समझे किया गया कोई भी काम हमको सफलता नहीं दिला सकता जब आप पूरी शिद्दत के साथ पूरे फोकस के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ने लगेंगे तो वो दिन दूर नहीं जब आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी दोस्तों अगर इस वीडियो में कही गई बातों से आप सहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे इस प्रियास का हिस्सा बनिए और अपने लक्ष की तरफ सकारत मक्सोच के साथ बढ़ते चलिए मैं मिलूँगा आप से अगले वीडियो में